फ़िल्म इंडस्ट्री में कास्टिंग काउच नया नहीं है। कई अभिनेत्री इस बात का खुलासा कर चुकी हैं कि वो कास्टिंग काउच की शिकार रही है। ये ग्लैमर की चकाचौंध से भरे Bollywood का काला सच है, जिसमें एक्ट्रेसेस को इस तरीके के घटिया काम मजबूरी में करने पड़ते हैं, जिनके लिए वो बिल्कुल भी तैयार नहीं होती। कई अभिनेत्रियाँ अच्छी फ़िल्में हाथ से निकल जाने के डर से इसके लिए तैयार हो जाती है तो कई कास्टिंग काउच का खुलकर विरोध करती है। अगर आपने फ़िल्म पेज थ्री देखी होगी तो आप कास्टिंग काउच से ज़रूर रिलेट कर पाएँगे। फ़िल्म में हाई सोसाइटी की चमक धमक के साथ इस काले सच की झलक भी दिखाई गई थी, जिसमें एक छोटे से शहर की लड़की हीरोइन बनने के लिए आती है। जब ये फ़िल्म डायरेक्टर के पास काम मांगने के लिए जाती है तो वो रोल के एवज में उसके साथ सोने के लिए कहता है। आज हम आपको उन अभिनेत्रियों के बारे में बताने जा रहे हैं जो इस दर्द से गुजर चुकी है। Number one, Vidya Balan. Vidya Balan Bollywood में एक मंझी हुई कलाकार है। फ़िल्म मिशन मंगल की सफलता के बाद जब उनसे कास्टिंग काउच को लेकर सवाल किया गया तो विद्या ने कहा कि फ़िल्मों की दुनिया में यह आम बात है। उन्होंने बताया कि एक बार डायरेक्टर उनके पास आया और बोला कि आपसे बात करनी है। विद्या बालन जब उसके साथ कमरे में बात करने गई तो उन्होंने दरवाज़ा आधा खुला छोड़ दिया था। इसके बाद कमरे में उसने विद्या को गलत तरीके से टच करने की कोशिश की। वो बताती है कि इस घटना से वो एकदम से हिल गई थी। नंबर टू, ममता कुलकर्णी। ममता कुलकर्णी नब्बे के दशक की मशहूर अभिनेत्री है। उन्होंने फ़िल्म चाइना गेट के दौरान राजकुमार संतोषी पर यौन शोषण का आरोप लगाया था। इस फ़िल्म में काम देने के बदले संतोषी ने उनके साथ सोने की बात कही थी। नंबर थ्री, कंगना रनौत। वैसे तो हर तरह की मुसीबतों का सामना कंगना अकेले ही करने में सक्षम है, लेकिन अपने करियर के शुरुआती दौर में उनको भी इस दर्द से गुजरना पड़ा था। कंगना फ़िल्म अभिनेता आदित्य पंचोली पर यौन शोषण का आरोप लगा चुकी है। इसके अलावा तनु वेड्स मनु का ऑडिशन खत्म होने के बाद उन्हें फ़िल्म पाने के लिए सेक्सुअल रिलेशन बनाने के लिए कहा गया था। नंबर फोर, राधिका आप्टे। राधिका को भी शुरुआती दिनों में कास्टिंग काउच से गुजरना पड़ा था। उन्होंने बताया कि साउथ फ़िल्म के एक डायरेक्टर ने Bollywood में काम दिलाने के नाम पर शारीरिक शोषण किया था। राधिका बताती है कि इन सबसे उबरने में उन्हें काफ़ी समय लगा था। तो दोस्तों, इन बयानों पर आपका क्या कहना है? आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ।